इस वक्त के बड़ी जानकारी मध्यप्रदेश से जहां पर जबलपुर के नजी अस्पताल में भीशन आग लगी है आपको बता दे अस्पताल में आग लगने से 10 लोगों की मौत बताई जा रही है मध्यप्रदेश ते इस वक्की बड़ी जानकारी जहां पर जबलपुर में एक अस्पिताल में भीशन आग लग गई और इसमें अब तक आठ लोगों के जो शव है वो बरामत किये गए हैं मध्यप्रदेश के जबलपुर के एक अस्पिताल में आग लगने की वज़े से दस मरीजों की मौत हो गई है दिल दहला देने वाली यह घटना जबलपुर के न्यू लाइफ हास्पितल की है इस आग की खबर मिलते ही पूरे अस्पिताल में भगदर मच गई हर तरफ अफरा तफरी का माहूल हो गया और इस घटना की खबर तुरंत दमकल विभाग को दी गई जिसके बाद दमकल की टीम मौके पर पहुँची और किस तरह से फाइब ब्रिगेट आग पर काबू पाने की कोशिश में जुटा है ये तमाम तस्वीरें भी आप देख सकते हैं अस्पिताल में आग लगने की खबर मिलते ही मध्यपरदेश के मुख्यमंतरी शिवराज सिंग चोहान ने जबलपूर के कलेक्टर से फोन पर बातचीत भी की है तो मध्यपरदेश के जबलपूर से इस वक्कि बड़ी जानकारी जहां पर अस्पिताल में ये आग लगी है मध्यपरदेश के जबलपूर में उस वक्त हडखंप मच गया जब यहां के निजी अस्पताल न्यू लाइफ मल्टी स्पाशलिटी में भीशन आग लग गई और इस आग में जो तमाम जो दमकल की गाड़ियां आग बुझाने में जुटी हुई है और इस आग में दस लोगों की मौत की जानकारी मिल पा रही है तो वही कई लोग घायल बताये जा रहे हैं सूचना मिलते ही फार ब्रिगेट और पुलिस जो है वो मौके पर पहुँची हुई है लेकिन अब तक इस आग ने पूरे अस्पताल को अप्य चपेट में ले लिया है और ये बड़ी जानकारी इसके कुछी दिर बाद वरिष्ट प्रिशाशनी का अधिकारी जो हैं वे मौके पर पहुँचे हुए है प्रिशाशन इस जाच में जोटा हुआ है कि अस्पताल में आग आखिर कैसे लगी ये बताया जा रहा है कि अस्पताल को अनुमती देने में अन्यमित्ता जो है वो बरती गई थी ये बात भी सामने निकल कर आ रही है मध्यवर्देश के जबलपुर से ये बड़ी जानकारी जहां पर निजी अस्पताल में भीशन आग लग गई और इस आग के लगने से दस लोगों की मौत बताई जा रही है हालंकि इस मामले पर मंतर विश्वास सारंग ने कहा है कि इस घटना की जाच के बाद कारवाई की जाएगी इस अस्पताल के बारे में फिलहाल जादा जानकारी सामने निकल कर नहीं आ रही है कि अस्पताल किसका है इसमें कितना स्टाफ है इसकी जो जानकारी है वो जोटाई जा रही है इस घटना का पता उस समय लगा जब कुछ लोग दमो नाका से निकल रहे थे और उन्होंने अस्पताल में आग देखी लोगों ने उस वक्त चीक पुकार भी सुनी और लोगों ने तुरंत इसकी जो जानकारी है वो पुलिस और फाइब ब्रिगेट को दी तो ये बड़ी जानकारी जबलपुर के निजी अस्पताल में भीशन आग लगी है जसमें कई लोगों की मौत की खबर मिल पा रही है